Hello student, cap of education के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं मोहम्मद जुनैद। आज से हम लोग क्लास ट्वेल्थ का फर्स्ट वॉल्यूम स्टार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि क्या क्या हम लोग को पढ़ना है और किस लेसन से कितने मार्क्स का एग्जाम में क्वेश्चन आता है। हम लोग यहाँ पे सेकेंड लेसन से स्टार्ट करेंगे क्योंकि फर्स्ट लेसन आप लोग इलेवेंथ में पढ़े होंगे, रिलेशन एंड फंक्शन के तौर पे सेट जो था, सेट चैप्टर, वो डायरेक्टली डेफिनेशन पे डिपेंडेंट है, ज़्यादा उसमें डेफिनेशन सब है तो वो ज़्यादा लेंदी टाइप का क्वेश्चन हो जाता है, आपको ज़्यादा डेफिनेशन याद करना पड़ता है, इंटरेस्टिंग नहीं, मज़ा नहीं आता उसको पढ़ने में। इसलिए हम लोग कुछ इंटरेस्टिंग से स्टार्ट करते हैं और आगे चलकर धीरे धीरे हम लोग उसको भी कवर करेंगे। पहले उसको भी ख़त्म करने से पहले, वॉल्यूम ख़त्म होने से पहले उसको भी पहले पढ़ लेंगे हम लोग। ट्रिगोनोमेट्री में हम लोग को स्टार्ट जो करना है वो करना है INVERSE TRIGONOMETRY से। तो INVERSE TRIGONOMETRY से पहले, पढ़ने से पहले हम लोग के लिए ये अच्छा होगा कि हम लोग जान ले पहले ट्रिगोनोमेट्री होता क्या है, ताकि आप लोग भी वो उन टिकटॉकर्स के जैसे नहीं पूछिए कि ये sine theta, cos theta, lambda, इन सब का यूज़ कहाँ करते हैं। आप भी अच्छे से पढ़ाई कर सके, आप किसी को बता सके कि इसका डेली लाइफ में क्या यूज़ है। हमको तो पता है कि एग्जाम में इसका क्या रोल है, कम से कम सेवन से एट मार्क्स के एग्जाम में क्वेश्चन इस चैप्टर से आता है, तो ये हमको पता है। लेकिन हम लोग के डेली लाइफ में उसका क्या यूज़ है, मीन्स डेली लाइफ में तो यूज़ नहीं होता है। कुछ अच्छे पोस्ट पे आप जाइएगा जब इंजीनियरिंग कर रहे हैं या फिर कोई अच्छा पोस्ट एस्ट्रोनॉट बन रहे हैं, तो वहाँ पे आपका इसका यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आप चाह रहे हैं कि ट्वेल्थ के बाद कंपटीशन, जनरल कंपटीशन की तैयारी करें तो भी बहुत अच्छा होगा ये आपके चैप्टर के लिए। दो तीन मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में भी रहता है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग ट्रिगोनोमेट्री से, स्टार्टिंग से कि ट्रिगोनोमेट्री होता क्या है। हिंदी में इसको त्रिकोणमिति कहते हैं, त्रिकोणमिति। ट्रिगोनोमेट्री जो है एक्चुअली तीन वर्ड से मिलकर के बना है। वह एक ट्राई, दूसरा गॉन और तीसरा है मेट्रॉन। ट्राई मतलब होता है तीन, गॉन मतलब होता है भुजा और मेट्रॉन मतलब होता है मापन। तो अगर अब इससे आप डेफिनेशन खुद से निकाल सकते हैं कि वैसा कोई भी फिगर, वैसा कोई पॉलीगन जो तीन भुजा से घिरा हो और उसका मेजरमेंट, उसके मापन से संबंधित जो अध्ययन करेंगे, पढ़ाई करेंगे, वो करेंगे त्रिकोणमिति में, मीन्स ट्रिगोनोमेट्री में। आप इसी के अंदर पहले भी पढ़ चुके होंगे कि इसका जो बताया गया था, इसका यूज जो है एक्चुअली हम लोग जानते हैं कि पाइथागोरस जी जो किए थे वो किए थे लगभग आज से 500 ईस्वी पूर्व।
लेकिन हम लोग को ये नहीं पता है कि ट्रिगोनोमेट्री का जो यूज़ है वो मिस्र और बेबीलोन के लोग बहुत पहले से क्या करते थे। इसका मतलब कि ये पाइथागोरस जी जो थे ना, उनके जन्म से पहले से इसका यूज़ होता रहा है। लोग जो है मिस्र के और बेबीलोन के वहाँ के लोग ये पता करते थे ट्रिगोनोमेट्री का यूज़ करके कि इस साल कितनी बारिश होने वाली है और बारिश जो होगी वो किस लेवल पे होगी, हम किस तरह का खेती करें, ये सब वो लोग पहले पता कर लिया करते थे। जैसे आज हम लोग का मौसम विभाग बताता है कि किसी, किस इलाके में बारिश होगी, कहाँ बारिश नहीं होगी, कहाँ पहले मानसून आएगा, लास्ट में जाएगा, तो वो सब ट्रिगोनोमेट्री के यूज से है। उसके साथ साथ कुछ स्टार्स अगर होते हैं तो स्टार्स के बीच का अगर दूरी नापना है तो वहाँ पे कोई फीता लेकर जा, जाकर तो नहीं नाप सकता है, किसी चीज़ से आप नहीं नाप सकते हैं, तो वहाँ पे भी यूज होता है ट्रिगोनोमेट्री का कि कैसे निकालते हैं। टेंथ तक हम लोग पढ़ते थे कि ट्रिगोनोमेट्री का यूज सिर्फ समकोण त्रिभुज के लिए ही किया जाता है। समकोण त्रिभुज, राइट एंगल ट्रायंगल, उसको भी देखेंगे क्या होता है। लेकिन टेंथ तक हम लोग यहीं पर लिमिटेड थे कि यहीं तक हम लोग को जानना था। इलेवेंथ में जब आप पढ़े होंगे तो वहां पे पढ़ चुके होंगे कि वहां जो ट्रिगोनोमेट्री का यूज है वो जीरो डिग्री से 360 डिग्री तक का यूज किया जा सकता है। और अब हम लोग ट्वेल्थ में उसी का यूज और ज़्यादा एप्लीकेशन उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके साथ साथ आप लोग हाइट एंड स्ट्रेच चैप्टर पढ़े होंगे टेंथ में भी, वो भी ट्रिगोनोमेट्री का एप्लीकेशन है, मतलब ट्रिगोनोमेट्री का क्या यूज है वो सब बताता है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला कि राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, समकोण त्रिभुज। तो समकोण त्रिभुज बोलते हैं किसी भी वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण जो हो वो 90 डिग्री का हो, मीन्स समकोण हो 90 डिग्री का हो, और बाकी जो दो कोण हो वो न्यून कोण हो, उसको बोलते हैं समकोण त्रिभुज। ये इसका 90 डिग्री का हो गया, बाकी दोनों जो हो गया न्यून कोण हो गया। न्यून कोण बोलते हैं जीरो से 90 के बीच का, जीरो डिग्री से बड़ा हो से बड़ा और 90 डिग्री से छोटा, उसको बोलते हैं न्यून कोण, एक्यूट एंगल इंग्लिश में कहते हैं। और सम, उसी तरह से हम लोग पढ़ चुके होंगे कि समकोण त्रिभुज क्या होता है, जो 90 डिग्री का एंगल होता है उसके बारे में। और इसी से रिलेटेड पाइथागोरस जी का एक थ्योरम था जो आप लोग बहुत अच्छे से पढ़े होंगे, वो ये था कि किसी भी समकोण त्रिभुज का जो सबसे बड़ा भुजा होता है, मतलब कर्ण जो होता है उसका जो स्क्वायर होता है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब के वर्ग और आधार के वर्ग के योगफल के। ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। H square equal to P square plus B square. अब बात आया कि ये कर्ण क्या होता है, लंब क्या होता है और आधार क्या होता है। तो कर्ण बोलते हैं किसी समकोण त्रिभुज का सबसे बड़ा भुजा, और सबसे बड़ा भुजा के बारे में बहुत पहले पढ़े होंगे कि जो सबसे बड़ा कोण होता है उसके सामने का भुजा बड़ा होता है। तो ये 90 डिग्री का कोण है, तो इसके सामने का भुजा ये जो हो गया कर्ण, ये सबसे बड़ा होगा। बाकी ये आपका हो गया आधार, जिसको बेस कहते हैं, बी से इंडिकेट करता है, ये हाइपोटेनस हो गया, एच से इंडिकेट करते हैं, ये हो गया आपका लंब, जिसको पी से इंडिकेट करते हैं, परपेंडिकुलर। तो ये कर्ण का जो वर्ग हो गया, इसका जो स्क्वायर निकालेंगे वो लंब के वर्ग और आधार के वर्ग के योगफल के बराबर होता है। इसी से आप लोग दो तीन फॉर्मूला भी निकालना सीख लिए होंगे।
वो तो हो गया टेंथ की बात। अब आगे हम लोग करते हैं कि इसमें पढ़ना क्या क्या है। तो ट्रिगोनोमेट्री के अंदर हम लोग पढ़ते हैं ट्रिगोनोमेट्रिक फ़ंक्शन के बारे में, किसका त्रिकोणमितीय अनुपात क्या क्या होता है, फलन क्या है। तो पहला जो है हम लोग ये चीज जानते हैं कि इसमें छह फलन होता है, फ़ंक्शन है sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और ये कॉट थीटा। ये छह फ़ंक्शन के बारे में हम लोग को पढ़ना होता है। तो हम लोग बेसिक अभी पढ़ रहे हैं, इसलिए इसी फ़ंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इनवर्स चैप्टर आपका अगले क्लास में या फिर नेक्स्ट वीडियो में ही बताएँगे कि INVERSE फंक्शन के बारे में कैसे पढ़ना है। जो आपका मेन ट्वेल्थ का पहला जो क्लास रहेगा वो रहेगा INVERSE TRIGONOMETRY का, और जो कि अगला वीडियो होगा INVERSE TRIGONOMETRY। हम लोग को एक्चुअली ये पढ़ना है, लेकिन इसको पढ़ने से पहले अगर हम लोग बेसिक नहीं जानेंगे तो ये हम लोग का पढ़ना व्यर्थ होगा, बेकार होगा, क्योंकि ये पल्ले नहीं पड़ेगा। क्या आ रहा है, क्या हो रहा है वो समझ में नहीं आएगा। इसलिए हम लोग पहले इसको पढ़ना शुरू करते हैं कि ये होता क्या है, साइन थीटा कॉस थीटा सब। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं कि क्लास टेंथ में जो भी हम लोग पढ़े थे, कुछ आइडेंटिटीज के बारे में पढ़े थे, उन आइडेंटिटीज के बारे में पढ़ लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं हम लोग का, क्योंकि उन आइडेंटिटीज का बहुत ज़्यादा यूज होगा आपका INVERSE TRIGONOMETRY में, बहुत ज़्यादा यूज करेंगे हम लोग। जो पहले पढ़ चुके हैं आप लोग उसको भूलना नहीं है। मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो अपना कड़ी जोड़ करके रहता है। जैसे कार्बन चैन पढ़िएगा केमिस्ट्री में, वो जैसे चैन एक दूसरे से जुड़ा होता है और हमेशा जुड़ा ही रहना चाहिए, वैसा ही मैथ्स भी है कि आपका एक कड़ी एक क्लास दूसरे क्लास से अटैच्ड होता है, मिला होता है। अगर आप किसी क्लास को बंक करके जाते हैं तो फिर आपके समझ में पल्ले नहीं पड़ने वाला वो सब। तो हम लोग टेंथ का कुछ रिवीजन करते हैं। जैसे कि पहले पढ़ चुके हैं साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, साइन थीटा बराबर हो जाएगा पी बाई एच मीन्स लंब बटा कर्ण। यहाँ पे लंब को लिख रहे हैं पी से परपेंडिकुलर, आधार को लिख रहे हैं, पूरा लिख दे रहे हैं, आधार हो जाएगा आपका बी और कर्ण जो हो जाएगा वो आप रिप्रेजेंट करेंगे एच से, हाइपोटेनस। तो साइन थीटा हो गया P by H. Sine theta का हम लोग जानते हैं रेसिप्रोकल होता है कॉसेक थीटा, जिसको बोलते हैं H by P. Reciprocal means उल्टा, जो नीचे से वो ऊपर, ऊपर वाला नीचे, प्रतिलोम हिंदी में कहते हैं। कॉस थीटा बराबर हो जाएगा बी बाई एच, आधार बटा कर्ण, और इसका उल्टा होता है सेक थीटा, सेक थीटा बराबर हो जाएगा एच बाई बी। ये सब रेसिप्रोकल है, डायरेक्टली आप यूज इसका कर सकते हैं। उसके बाद फिर टेन थीटा का यूज करना है, तो टेन थीटा बराबर आपका हो जाएगा, आप डायरेक्टली इसको लिख सकते हैं पी बाई बी, और इसका रेसिप्रोकल होता है कॉट थीटा, वो हो जाएगा आपका बी बाई पी।
इतना हम लोग जानते हैं। उसके साथ साथ कुछ और आइडेंटिटी, ये तो इसका फॉर्मूला हो गया, ये आइडेंटिटीज नहीं है। इसके साथ तीन आइडेंटिटीज हम लोग पढ़े थे। वो पहला ये था कि sine square theta plus cos square theta equal to होता है वन। इससे कुछ फॉर्मूला निकलता है, वो फॉर्मूला पता होगा, साइन स्क्वायर थीटा निकालना होगा तो one minus cos square theta plus में इधर चला जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा है तो प्लस वन है, साइन स्क्वायर थीटा उधर चलाएगा, one minus sine square theta हो जाएगा। जो भी फॉर्मूला का नोट्स है वो आप लोग को मिल जाएगा, डॉक्यूमेंट पीडीएफ टाइप से पीडीएफ में मिल जाएगा, टेंशन लीजिए, लिखने का जरूरत नहीं है, फॉर्मूला सब मिल जाएगा। उसके बाद दूसरा आइडेंटिटीज हम लोग पढ़े थे कि one plus tan square theta equal to what, equal to होता है sec square theta. One plus tan square theta equal to sec square theta, ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अब इससे भी फॉर्मूला निकाला जा सकता है कि sec square theta plus tan square theta इधर आएगा तो माइनस में आ जाएगा, sec square theta minus tan square theta equal to one. Third number हम लोग पढ़ चुके हैं one plus cot square theta equal to cosec square theta. इतना हम लोग जानते हैं इन सब चीज के बारे में। इसके साथ में कुछ और भी आइडेंटिटीज था, जैसे फोर नंबर देखा जाए तो sine theta into cosec theta equal to होता है वन, ये भी पढ़ चुके हैं, यहाँ लिख रहे हैं शायद नीचे ना दिखे। Cos theta into sec theta, into का साइन यहाँ पे एक्चुअली नहीं डालते हम लोग, डॉट से रिप्रेजेंट कर देते हैं इसको। Cos theta into sec theta equal to one and six में tan theta into cot theta equal to one. ये छह आइडेंटिटीज हो गया आपका, जिसको अच्छे से याद रखिएगा ताकि इससे फॉर्मूला निकल सके। अगर हमको कॉस थीटा का निकालना हो तो सेक थीटा मल्टीप्लाई में है, one by tan one by sec theta हो जाएगा। अगर हमको कॉट थीटा का निकालना है तो टेन थीटा मल्टीप्लाई में है, वन बाई कॉट थीटा हो जाएगा। ये सब आइडेंटिटीज के यूज से आप निकाल सकते हैं। इसके साथ साथ हम लोग दसवां में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़े थे वो ये था कि जीरो डिग्री से 90 डिग्री तक का वैल्यू क्या क्या होता है। वो वैल्यू याद करना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना ज़्यादा कि अगर आप उसको नहीं याद करते हैं तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन जो है जो छूट सकता है, एग्जाम में भी नहीं बनेगा आपसे। तो उसके लिए आप लोग दसवां में जो पढ़े थे वो जीरो से 90 डिग्री तक का वैल्यू पढ़े थे, लेकिन अब जो हम लोग को पढ़ना है वो पढ़ना है जीरो से 180 डिग्री तक का वैल्यू, जिसका हम यहाँ पे चार्ट बना करके आप लोग को दिखा दे रहे हैं कि वैल्यू कैसे आता है, वैल्यू क्या क्या होता है। उसके बाद हम लोग इसका आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, वहाँ से भी देख सकते हैं, लिखना होगा तो लिख सकते हैं या फिर पीडीएफ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये हम लोग का चार्ट रहा है जो क्लास टेंथ में आप लोग कई दफ़ा याद कर चुके हैं, कुछ लोग को याद होगा अभी भी और कुछ लोग को नहीं याद होगा, याद ही नहीं किए होंगे तो याद भी नहीं होगा। वैल्यू जीरो से नब्बे डिग्री तक के लिए ही है, जीरो से नब्बे तक आप लोग को याद रहना ही चाहिए हंड्रेड परसेंट। और फिर इसी में प्लस माइनस कर करके हम लोग नब्बे से एक सौ अस्सी तक का भी वैल्यू मान को याद करेंगे, निकालेंगे। तो ये चार्ट तो सबके पास होगा, कॉपी में या फिर कहीं ना कहीं किताब में लिखा ही होगा। हम लोग आज इसको निकालना सीख रहे हैं कि इसका मान हम लोग किस तरह से निकाल सकते हैं। कभी भी एक छोटा सा फॉर्मूला है, छोटा सा ट्रिक बोलिए उसको, छोटा सा ट्रिक है जिसका यूज़ करके हम इसको आसानी से निकाल सकते हैं। हम लोग सबसे पहले साइन थीटा का मान निकालना सीखेंगे और साइन थीटा का मान निकालने के लिए कुछ खास नहीं करना है, आपको जीरो से गिनती लिखना शुरू करना है। जीरो, एक, दो, तीन और चार। जीरो डिग्री के लिए, तीस के लिए, पैंतालीस, साठ और नब्बे के लिए। फिर इस सब में आपको जीरो बटा चार से रूट के अंदर, सॉरी एक बटा चार से सब में भाग करना है। बाय में चार कर दीजिए और सबको कर दीजिए भाग। उसके बाद जो सब मान कट रहा है उन सबको काट दीजिए। चार से चार ये कट गया तो ये बचा एक, दो से इसको करें दो एकम दो, दो दूना चार, फिर ये तो नहीं कटेगा और कोई नहीं कटेगा, छोड़ दीजिए। उसके बाद मान निकालना शुरू कीजिए। जब चार से जीरो में भाग करेंगे तो उसका मान आएगा जीरो और जीरो का रूट से वैल्यू निकलेगा तो वो आएगा जीरो ही। एक का मान निकालते हैं रूट से तो उसका मान एक और चार का मान निकालेंगे तो उसका मान दो हो जाएगा। फिर उसी तरह रूट एक का मान तो एक निकल करके आ जाएगा, लेकिन रूट दो का मान न निकलता है इसलिए ये रूट दो ही रह जाएगा। तीन का मान नहीं निकलता इसलिए रूट तीन रह गया। रूट चार का मान दो होता है, एक का मान रूट एक का मान सिर्फ एक निकल करके आ जाता है। ये आपका साइन थीटा का मान हो गया। यहाँ से आप मैच कर लीजिए, जीरो का मान जीरो, तीस का मान एक बटा दो, पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो, साठ का मान रूट तीन बटा दो और नब्बे का मान एक। ये क्या जीरो डिग्री के लिए, तीस डिग्री के लिए, पैंतालीस डिग्री के लिए, साठ डिग्री के लिए और ये नब्बे डिग्री के लिए। अब क्या करते हैं, इसको लास्ट से फिर से लिखना शुरू कर देते हैं। लास्ट से लेकर आते हैं तो ये कॉस थीटा का मान हो जाता है। कॉस थीटा के लिए एक, फिर रूट तीन बटा दो, फिर एक बटा रूट दो, उसके बाद एक बटा दो और जीरो। साइन और कॉस का मान हो गया, इसको आपको याद करने का अब जरूरत नहीं पड़ेगा शायद। फिर टेन थीटा के लिए निकालते हैं तो टेन थीटा का हम लोग फॉर्मूला जानते होंगे आप लोग कि टेन थीटा का फॉर्मूला होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, साइन थीटा बटा कॉस थीटा। अब इसी से हम लोग उसका मान भी निकालते हैं। जैसे हमको निकालना हो टेन, एग्जाम में मान लीजिए आ गया कि टेन फोर्टी फाइव डिग्री का मान, या फिर किसी क्वेश्चन में हमको बताना हो कि टेन फोर्टी फाइव डिग्री का मान क्या होता है और हमको साइन और कॉस का वैल्यू याद है, तो हम इसे टेन का वैल्यू कैसे निकालेंगे। तो ये हो गया टेन पैंतालीस डिग्री बराबर साइन थीटा, मतलब साइन थीटा की जगह पर कितना आ गया है, थीटा बराबर हो गया पैंतालीस। तो साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस का मान होता है एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो, और इसके बटा में कॉस पैंतालीस, कॉस पैंतालीस का मान भी एक बटा रूट दो, तो एक बटा रूट दो।
पूरा एक बटा रूट दो से एक बटा रूट दो ये खत्म हो गया तो आ गया इसका मान पूरा एक। सब कट जाता है तो उसका मान एक होता है, मीन्स टेन पैंतालीस का मान हो गया एक। इससे आप इसका सबका मान निकाल सकते हैं, जीरो का भी, तीस का भी, पैंतालीस, साठ और नब्बे का। उसी तरह से कॉट थीटा का मान निकालना है तो जैसे साइन थीटा के साथ साइन थीटा को घुमा देते हैं तो कॉस थीटा का हो जाता है, वैसे ही टेन थीटा को लास्ट से लिखना शुरू कीजिएगा तो वो आपका हो जाएगा कॉट थीटा का। जो टेन नब्बे का मान वो जीरो, साठ का तो तीस का, पैंतालीस पैंतालीस रहेगा, तीस का रहेगा जो मान वो कॉट के साठ का हो जाएगा और जो टेन के जीरो का रहेगा वो कॉट के नब्बे डिग्री का मान हो जाएगा। उसके बाद आते हैं हम लोग last sec theta. Sec theta का फॉर्मूला भी पता होगा सबको, एक बटा कॉस थीटा होता है। अब इससे आप मान निकाल सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमको निकालना हो थीटा बराबर तीस डिग्री का, तो सेक तीस डिग्री का मान निकालना है हमको, तो सेक तीस डिग्री एक वैसे ही कॉस तीस, कॉस तीस का मान हमको पता है एक बटा दो होता है। अब जो नीचे सो ऊपर, तो दो हो गया और नीचे में एक नहीं लिखा जाता है कभी भी, बाय में एक नहीं रहता है। इससे आप इसके पूरे वैल्यू का मान निकाल सकते हैं जीरो से नब्बे तक। फिर आते हैं कॉसेक थीटा, ये आपका लास्ट रह गया है। कॉसेक थीटा बराबर होता है वन बाई साइन थीटा, और यहाँ से इसका वैल्यू निकाल लीजिए आप लोग, किसी का भी ले लीजिए, कोई एक वैल्यू ले लीजिए, जैसे हम सिक्सटी का निकालते हैं, कॉसेक साठ डिग्री का मान निकाल रहे हैं तो कॉसेक ये साठ डिग्री हो जाएगा बराबर एक बटा साइन साठ, साइन साठ का मान होता कितना है रूट तीन बटा चार, उसका मान निकालते थे रूट तीन बटा में दो, ये हो गया रूट तीन बटा में दो, जो नीचे सो ऊपर, तो ये हो गया दो और नीचे वाला नीचे ही रह जाएगा रूट तीन, ये आपका आंसर हो गया। इस तरह से कर करके आप सबका मान निकाल सकते हैं, आपको इनमें से किसी का भी जरूरत याद करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, मुश्किल से 30 से 40 सेकंड लगेगा, आप उसको आसानी से इजी वे में निकाल सकते हैं। उसके साथ कुछ लोग पूछ रहे थे कि कौन से बुक पढ़ना है, कौन सा बुक पढ़ना ज़रूरी है या फिर कौन सा बुक खरीदे, तो आपको हम बता दें कि जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है उनका ये कहना है, साथ साथ Bihar Board हो या फिर सीबीएसई बोर्ड हो, उन दोनों को बताया गया है कि आपका जो 95 से 97 परसेंट मार्क्स रहेगा वो रहेगा एनसीईआरटी से। बाकी पाँच नंबर या फिर बोलिए तीन नंबर इसकी गारंटी नहीं है कि किस बुक से रहेगी। तो अगर आप एग्जाम के व्यू से पढ़ना चाहते हैं, आपका व्यू मेन फोकस एग्जाम है, तो आपको एनसीईआरटी ही पढ़ना चाहिए ताकि आपका अच्छा से अच्छा मार्क्स आ सके। उसके साथ अगर आप चाहें तो कोई भी बुक ले सकते हैं, जो खासकर आप आर एस अग्रवाल ले लीजिए या फिर आर डी शर्मा का बुक पढ़िए, दोनों बुक बहुत अच्छा है, आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। मन लगाकर पढ़ाई कीजिए, आपको ये सब याद करने की जरूरत नहीं है। ऐसे पढ़ाई पढ़ाई किया पढ़ाया जाएगा आप लोग को कि वो चीज़ आपको याद हो जाएगा, या फिर आप उसका मान निकाल सकते हैं खुद से, रटने का जरूरत नहीं पड़ेगा। फॉर्मूला का जो भी नोट्स रहेगा वो आपको पीडीएफ के तौर पर मिल जाएगा, डॉक्यूमेंट रहेगा। टेलीग्राम पे चैनल है, ग्रुप है, उसको ज्वाइन कीजिए, वहाँ से आपको सब पीडीएफ इंग्लिश का, केमिस्ट्री का और मैथ्स का मिलता रहेगा हमेशा। और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, सबके साथ। जय हिंद।